हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि होली 2023 में कब है और दिन क्या है, तारीख क्या है, होलिका दहन का शुभ मुहूर्त कब है, ये सारी बातें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों, रंगों का त्यौहार होली हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। होली पर्व फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। एक त्यौहार के बाद लोगों को आने वाले अगले त्यौहार की तारीख जानने की काफ़ी उत्सुकता होती है। हिंदू पंचांग के अनुसार साल 2023 का पहला बड़ा पर्व होली 7 मार्च के दिन मनाई जाएगी। 7 मार्च शनिवार के दिन संध्या में शुभ मुहूर्त में होलिका दहन किया जाएगा और 8 मार्च शनिवार के दिन रंग खेला जाएगा। होलिका दहन वाले दिन को छोटी होली के नाम से भी जाना जाता है। इस बार फाल्गुन तिथि का आरंभ 6 मार्च 2023 को चार बजकर सत्रह मिनट से शुरू होगा और पूर्णिमा तिथि का समापन 7 मार्च छः बजकर नौ मिनट तक होगा। छोटी होली के दिन होलिका दहन किया जाता है। इस दिन शाम के समय चांद के पूर्ण रूप से दिखने के बाद ही होलिका दहन किया जाता है। इस बार होलिका दहन का शुभ मुहूर्त दो घंटे सत्ताईस मिनट का बताया जा रहा है। इस दिन शाम को छः बजकर चौबीस मिनट से लेकर आठ बजकर इक्यावन मिनट तक होलिका दहन का शुभ मुहूर्त होगा। दोस्तों, होलिका दहन की कथा कुछ इस प्रकार है। दोस्तों, शास्त्रों में वर्णित कथा के अनुसार प्राचीन काल में हिरण्यकश्यप नाम का एक असुर राजा था। वे खुद को ही ईश्वर समझने लगा था। यहाँ तक कि हिरण्यकश्यप ने राज्य में कोई भी व्यक्ति ईश्वर का नाम नहीं ले सकता था। वहीं राजा की बहन होलिका को आग में भस्म न होने का वरदान मिला हुआ था, लेकिन हिरण्यकश्यप का पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु का बहुत ही बड़ा भक्त था। राजा के मना करने पर भी वे उनकी पूजा बहुत किया करता था। एक बार हिरण्यकश्यप ने होलिका को आदेश दिया, प्रहलाद को गोद में लेकर आग में बैठ जाएं, लेकिन आग में बैठने पर होलिका जल गई और भगवान विष्णु की कृपा से प्रहलाद बच गया। तभी से ईश्वर भक्त प्रहलाद की याद में होलिका दहन किया जाने लगा। तो इसी तरह से ही यह परंपरा चली आ रही है होलिका दहन की। तो आपने इस वीडियो में जाना कि होलिका दहन का शुभ मुहूर्त क्या है और किस दिन होलिका दहन आप करेंगे, क्या तारीख होगी, सारी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में दी है। और आशा करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।